आज मैं आपको इस क्लास में बताने जा रही हूँ प्रॉपर्टी डीलर एंड कस्टमर के बीच में हो रही इंग्लिश में conversation. Okay, talking to a property dealer for renting a flat, यानी कि उसे फ्लैट चाहिए है रेंट पर, तो वो प्रॉपर्टी डीलर से बात कर रहा है कस्टमर। अब आप सुनिए बातचीत कैसे हो रही है, ठीक है, और सुन करके अपनी इंग्लिश को इम्प्रूव करने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। चलें, कस्टमर, सबसे पहले कस्टमर बोलता है, प्रॉपर्टी डीलर से कहता है कस्टमर, यानी कि विश करता है, कहता है गुड मॉर्निंग। सिंपल, जब हम किसी से मिलते हैं तो सिंपल ऐसे कहते हैं गुड मॉर्निंग, ठीक है। तो वो क्या कहता है, प्रॉपर्टी डीलर से कहता है गुड मॉर्निंग कस्टमर। अब प्रॉपर्टी, जो प्रॉपर्टी डीलर हैं वो रिप्लाई करते हुए कहते हैं सिंपल गुड मॉर्निंग, फिर कहते हैं please have a seat. Please have a seat यानी इसका मतलब हो रहा है कि वो कह रहे हैं कि आइए बैठिए, प्लीज़ हैव अ सीट। और फिर कहते हैं कहिए, ठीक है, प्लीज़ हैव अ सीट कहिए। तो प्रॉपर्टी डीलर इंग्लिश में कहते हैं गुड मॉर्निंग का रिप्लाई देते हुए कहते हैं good morning sir, good morning sir, please have a seat, please have a seat. Yes, हाँ कहिए। What can I do for you, what can I do for you का मतलब होता है मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ। What can I do for you, मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ। Good morning sir, please have a seat, आइए बैठिए। Yes, what can I do for you, इसका मतलब ये भी है कि मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ, या फिर इसका सेंस इस, इस तरह भी निकलेगा, जी कहिए, जी कहिए, जी कहिए के लिए भी what can I do for you, ठीक है। अब जो कस्टमर है वो प्रॉपर्टी डीलर से बोलता है, यानी कि अपनी बात कहता है, तो कस्टमर यहाँ पे कह रहा है I want, I want to rent a flat, ठीक है, यानी कि वो जो फ्लैट है वो खरीदना चाहता है, वो लेना चाहता है। तो कस्टमर प्रॉपर्टी डीलर से कहता है I want to rent a flat, I want to rent a flat, यानी कि मुझे किराए पर फ्लैट चाहिए। रेंट का मतलब क्या होता है, किराया, ठीक है, किराए पर, यानी कि रेंट पे लेना चाहता है, किराए पर। I want to rent a flat, मुझे किराए पर फ्लैट चाहिए। तो जो प्रॉपर्टी डीलर है वो कहता है इन विच एरिया सर, यानी कि किस एरिया में, ठीक है, इन विच एरिया सर। तो जो कस्टमर है वो कहता है इन पश्चिम विहार, यानी कि उसे पश्चिम विहार में चाहिए। तो जो प्रॉपर्टी डीलर है वो कहते हैं may I know your name sir, यानी कि क्या मैं आपका नाम जान सकता हूँ, यानी कि वो यहाँ पे जो प्रॉपर्टी डीलर हैं वो कस्टमर का नाम पूछ रहे हैं। May I know your name sir, तो जो कस्टमर है वो अपना नाम बताते हैं, कहते हैं मेरा मतलब कि वो अपना नाम बोलते हैं कि प्रशांत श्रीवास्तव, यानी कि जो कस्टमर है उसका नाम क्या है, प्रशांत श्रीवास्तव। जो प्रॉपर्टी डीलर है फिर वो रिप्लाई देते हुए कहता है what do you do sir, what do you do sir, इसका मतलब।
इसका मतलब वो पूछ रहा है कि आप क्या काम करते हैं, what do you do sir, यानी कि आप क्या काम करते हैं। तो प्रॉपर्टी डीलर ने बोला what do you do sir, यानी कि जी आप क्या काम करते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे जो कस्टमर है वो प्रॉपर्टी डीलर से कहते हैं, वो एक असिस्टेंट मैनेजर है, तो वो कहता है कस्टमर प्रॉपर्टी डीलर से I am, I am, I का मतलब मैं, एम का मतलब हूँ, असिस्टेंट मैनेजर किस कंपनी में, किस इंडस्ट्री में, एनपी इंडस्ट्रीज में, यानी कि वो कस्टमर है वो कहता है I am assistant manager in NP industries. Okay, NP industries में वो क्या है, असिस्टेंट मैनेजर है। तो जो प्रॉपर्टी डीलर है वो कहता है what type of flat do you want. इसका मतलब वो कह रहा है कि आपको किस तरह का फ्लैट चाहिए, what type of flat do you want. जो कस्टमर है वो कहता है अ टू बेडरूम फ्लैट, यानी कि जिसमें दो बेडरूम हो, विद साथ में ड्राइंग हो, डाइनिंग एंड किचन, यानी कि ड्राइंग रूम भी होना चाहिए, डाइनिंग रूम होना चाहिए, किचन होना चाहिए, दो बेडरूम होना चाहिए। तो कस्टमर को जिस तरह का फ्लैट चाहिए है वो उसने प्रॉपर्टी डीलर से बता दिया, a two bedroom flat with drawing, dining and kitchen. साथ ही साथ उससे जो चाहिए, यानी कि उसे अब दो टॉयलेट चाहिए उस फ्लैट में, तो यहाँ पे कहता है I want, I want two toilets, I want two toilets and also a good balcony, यानी कि उसे एक अच्छी बालकनी में चाहिए, बालकनी चाहिए, फ्लैट में बालकनी होना चाहिए, ठीक है। तो वो अपनी जो जो उसे चाहिए होता है वो बता देता है। तो जो प्रॉपर्टी डीलर है वो कहता है what is your budget, what is your budget, यानी कि आपका बजट कितना है, यानी कि आप कितने रुपए तक की का लेना चाहते हैं, यानी कि अपना बजट बताइए कि कितने तक की का फ्लैट चाहिए। तो जो कस्टमर है वो कहता है about, about twenty five hundred, about twenty five hundred per month, यानी कि उसे इतने रुपए तक की का चाहिए है फ्लैट। जो प्रॉपर्टी डीलर है वो कहता है which floor do you want, यानी कि कौन सा फ्लोर चाहिए। वो पूछना चाहता है कि कौन से, कौन सा फ्लोर चाहिए, सेकेंड फ्लोर या फिर फर्स्ट फ्लोर, कौन सा फ्लोर चाहिए, which floor do you want, ठीक है, कौन सा फ्लोर चाहिए। अब जो कस्टमर है वो रिप्लाई देता है और कहता है प्रेफरेबली फर्स्ट फ्लोर। इसका मतलब वो ये कहना चाहता है कि हो सके तो पहला फ्लोर, पहला फ्लोर, ठीक है। तो वो कहता है प्रेफरेबली फर्स्ट फ्लोर, यानी कि हो सके तो पहला floor. I want an airy and sun facing house in a good neighbour, यानी कि नेबरहुड, यानी कि वो कहना चाहता है कि जो, जो मकान है वो, यानी कि वो हवादार होना चाहिए, जिसमें धूप वगैरह आती हो, ठीक है, अच्छे नेबर हों, ठीक है, अब वो जो प्रॉपर्टी डीलर है वो कहता है when do you want to see the flat, मतलब कि वो कह रहा है कि मकान कब देखना चाहते हैं। When do you want to see the flat, यानी कि जो फ्लैट है वो कब देखना चाहते हैं। प्रॉपर्टी डीलर ये कस्टमर से कहता है when do you want to see the flat, यानी कि मकान या फ्लैट कब देखना चाहते हैं। तो जो कस्टमर है वो कहता है कि जितनी जल्दी आप दिखा सकें, तो वो बोलता है as soon as you can show me. इसका मतलब जितनी जल्दी आप दिखा सकें, as soon as you can show me. You see I have to shift positively by the end of this month. इसका मतलब क्या? इसका मतलब हुआ, you see का मतलब वो कहना चाह रहा है कि देखिए I have to shift positively by the end of this month, यानी कि महीने के अंत तक उसे मकान बदलना है, ज़रूर बदलना है। तो वो कहता है देखिए महीने के अंत तक मुझे मकान बदलना है। तो प्रॉपर्टी डीलर है वो कहता है ओ I see, let me note, let me note down your address and telephone number. अच्छा अच्छा, आप मुझे अपना पता और टेलीफोन नंबर नोट करवा दीजिए। ठीक है, वो कहता है ओ आई सी, अच्छा अच्छा, आप मुझे अपना पता और टेलीफोन नंबर नोट करवा दीजिए। तो जो कस्टमर है वो अपना पता वगैरह यहाँ पे नोट करवाता है और अपना टेलीफोन नंबर। तो जो उसका पता है वो कहता है C eight nine four Azadpur and my telephone number is this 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 this. ठीक है, यानी कि वो अपना यहाँ पे टेलीफोन नंबर नोट करवा रहा है। तो जो प्रॉपर्टी डीलर है वो कहता है okay mister Srivastava, okay mister Srivastava, give me some time, I will find a nice flat for you. Give me some time, यानी कि मुझे थोड़ा वक्त दीजिए, I will find a nice flat for you, यानी कि मैं आपके लिए एक अच्छा फ्लैट ढूंढूंगा। ठीक है, वो कहता है मैं आपके लिए एक अच्छा सा फ्लैट ढूंढ दूंगा। ठीक है, गिव मी सम टाइम, मुझे थोड़ा समय दीजिए, गिव मी सम टाइम। अब यहाँ पे जो कस्टमर है वो बोलता है, वो रिप्लाई करता है और कहता है how much, how much time, how much time will you take. इसका मतलब वो ये कहना चाह रहा है कि कितना समय लगेगा, कितना समय लगेगा, how much time will you take. तो जो प्रॉपर्टी डीलर है वो कहता है I will get back to you in a day और टू, यानी कि वो कह रहा है एक या दो दिन में मैं आपको यानी कि कांटेक्ट करूँगा, आपसे संपर्क करूँगा या कांटेक्ट करूँगा। I will get back to you in a day और टू। तो जो कस्टमर है वो कहता है okay what is your commission, what is your commission, यानी कि आपका कमीशन क्या है, what is your commission.
ठीक है, तो यहाँ पे जो कस्टमर है वो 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 क्या कहता है, वो कमीशन पूछ रहा है। तो जो प्रॉपर्टी डीलर है वो रिप्लाई दे रहे हैं और कहते हैं यहाँ पे, तो जो प्रॉपर्टी डीलर हैं वो लिख रहे हैं कि यहाँ पे लिखते हैं टू मंथ्स रेंट सर, यानी कि वो कहना चाह रहे हैं कि दो महीने का किराया। तो वो यहाँ पे लिखते हैं two month two months rent sir. ठीक है, तो जो कस्टमर है वो रिप्लाई दे रहा है प्रॉपर्टी डीलर को और कह रहा है ऑल राइट, ऑल राइट ठीक है, please do something, do something quickly. ठीक है, यानी कि वो कहता है ठीक है, please do something quickly, please do something quickly, यानी कि कस्टमर कहना चाह रहा है कि प्लीज़ आप ज़रा जल्दी ही कुछ कीजिएगा। तो जो प्रॉपर्टी डीलर है वो कहते हैं yes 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 don't worry at all bye sir, यानी कि वो कहता है जी फिक्र मत कीजिए, बाय सर। ठीक है, तो यहाँ पे आपने देखा कि कस्टमर और प्रॉपर्टी डीलर के बीच में किस तरह से इंग्लिश में बातचीत हुई। तो अगर आपको आज की क्लास हेल्पफुल लगी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने सभी फ्रेंड के साथ जो कोई भी इंग्लिश को इम्प्रूव करना चाहता है। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है, इसी तरह की वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thanks for watching. कोई भी कोई भी आपके मन में सवाल हो तो कमेंट करके ज़रूर पूछें। Thanks for watching.